वेलकम तू स्पी स्मार्ट डिजिटल तो आज का जो सेशन है बच्छो वो प्योरली बेजट है जे में 2018 के लिए अभी आने वाला गुल सेचन के अंदर हम क्या करेंगे चैप्टर वाइज थोड़ा सा dyskusन करेंगे टोपिक के ऊपर तो पहला जो नाistles झाए इसके अंदर जेण में में जितने भी अजाट स्वाश्ची सब्सक्रों करेंगें एक ऊपर तो तो जो भी theoretical part जो use हो सकता है chapter के अंदर या जिसकी जरुद पढ़ती है मैं J main को मत दिनेजर रखते हूं केवल J main तो हम यहाँ पर J advance की बात नहीं कर रहे हैं केवल J main के लिए फर्स्ट है AP AP means arithmetic progression तो होता क्या है यह तो कोई ऐसा sequence है जिसकी अगर हम कोई भी दो consecutive term का difference find out करें तो वो constant आएगा ठीक है कोई भी दो consecutive terms का difference is constant उस difference को हम बोलते है common difference तो इसकी जो standard appearance है AP की वो होती है first term suppose A है common difference is let करें D है तो first is A next is A plus D now A plus 2D and so on up to A plus N minus 1 into D तो कुछ ऐसी दिखाए देती है हमें इसके बारे में जो भी चीजे हो सकती है वो जानने है तो first जो topic है इसके अंदर वो है Nth term जिसको हम denote करते है T N से इसको हम Nth term बोलते हैं और general term भी बोलते हैं कहीं बार और यह ही हो जाती है हमारी तो यह सारी चीजे एक ही जैसी दिखती है तो इनको एक ही तरह से deal कर लेते हैं तो formula क्या है T N का T N is Nth term तो A plus N minus 1 into D यह है Nth term इसमें हम N के values put करेंगे तो हमें respective term मिल जाएंगे जैसे अगर हमें चाहिए first term तो N को one put करेंगे तो A मिल जाएगा second term चाहिए तो A plus D हो जाएगा and third term चाहिए तो A plus 2D हो जाएगा तो यह है Nth term का formula इसको याद रखेंगे अब इस Nth term की कुछ properties है तो उनको देख लेते हैं जैसे T1, T2, T3 और TN यह सब्सक्राइब की AP है कुछ terms है तो AP में जो condition है AP की वह होती है की consecutive terms का जो difference है वो constant है मतलब क्या है इसका तो T2 minus T1 is equal to T3 minus T2 is equal to T4 minus T3 and so on और यह हो जाएगा हमारा common difference D ठीक है तो यह होता है तो that is AP इसी को हम use कर लेते अगर हमारे पास में तीन number है ABC AP में तो क्या हो जाएगा तो यहां से में मिलेगा B minus A is equal to C minus B solve करेंगे तो twice B is equal to A plus C तो यह condition है तीन number के AP में होने की ठीक है आगे बढ़ते हैं suppose T1 T2 T3 और TN अगर यह AP में है ठीक है एक और property है इसकी जो first और last term का sum है वह equal to होता है second or second last term is equal to third or and so on. So, first plus last second plus second last third plus third last is equal तो यह अच्छी property है कहीं पर काम आईगी 0. next is selection of terms तो अगर हमें कहीं पर ऐसी कोई problem के अंदर ना कोई जरुद पढ़ रही है हमें terms let कर रही है तो हम क्या करें तो इसमें पहला case आता है if sum of terms is given terms का sum हमें दिया हुआ है तो हम क्या कर सकते हैं इसको पुटे ध्यान से सीखना है n अगर 3 है तो हमें लेट करना चाहिए a-d a plus d n और नमबर है तो हमने लेट किया a-d a a plus d कैसे लिखा है मैंने वो देखा आपने a लिखा इससे 1- किया d को फिर plus कर लिया तो यहां पर हमें common difference d रखना है ऐसे ही अगर n 5 है तो क्या कर सकते है इस्टार्ट यहीं से करेंगे a लिखा पीछह आएंगे a-d d का common difference रखना है a-2d आगे बढ़ेंगे a plus d a plus 2d ऐसी 7 के लिए 9 के लिए अगर n suppose 4 है तो अब यहां पर क्या करेंगे हम तो 2d का common difference रखना है a-d a plus d यह दो टर्म से पहले लिखेंगे फिर left में तो right में तो दो का difference लेना है a-3d a plus 3d ऐसी अगर 6 है तो फिर ऐसी करेंगे a-d a plus d रखना है इधर a-3d हो जाएगा फिर और पीछे आजएंगे तो a-5d हो जाएगा आगे बढ़ेंगे a plus 3d हो जाएगा और a plus 5d हो ठीक है तो इस तरीके से हम टर्म्स को सेलेक्ट कर सकते हैं अगर सम गीविन है तो second है अगर सम नहीं दिया होगा तो क्या करेंगे तो if sum is not given तो फिर standard लेट करो जो हमने लिखी है यहां पर न ए ए प्लस डी ए प्लस टूडी तो एंड सो इस तरीके सम सेलेक्ट करेंगे तो हमारा さब जाएगा इससे फायदा क्या हो आगर में सम दिया हुआ है तो इनको अड करके देखो किसी भी एक मुआपको से D आ जाएगा है तो मारा question असान होगा थोड़ा तो next property है तो जो हमने D use गया ना common difference वो क्या-क्या हो सकता है तो D can be greater than 0 less than 0 or D equal to 0 greater than 0 मतलब increasing AP है less than 0 मतलब decreasing AP है और अगर equal to 0 तो constant है constant मतलब हर एक term जो है तो AP की वो equal हो जाएगी नेक्स्ट जो टोपिक आता है इसमें कुछ terms है हमारे पास तो A1 A2 A3 and so on up to an यह कुछ numbers है अपी में है तो property क्या कहती है अगर हम कुछ add कर दें सारे numbers में हमने कोई constant value को सब जगा add कर दिया तो अभी जो sequence बनेगा वह एपी में ही रहेगा अगर हम हर एक term को किसी constant के से multiply कर लेते हैं तो जो sequence मिलेगा वह अभी भी अभी एपी में रहेगा अगर हम डिवाइड कर लेते हैं तो भी एपी में ही रहेगा तो अभी भी एपी में तो लास्ट प्रोपर्टी थी इसकी कि आपको एक question देखते हैं तो एला question है तीन नंबर समय दिव में कि एपी में है तो एक्स बताना है तो ए बी सी आर थ्री नंबर से इन एपी तो condition क्या है twice b is equal to a plus c तो भी लगाएंगे यह question j main में आया हुए 2002 में तो middle term का twice two of two time of middle term तो बाकी दोनों के sum के बराबर हो जाएगा अब लोग यूज हो रहा है यहां पर भी इधर भी लोग का जो बेस इधर 9 इधर 3 है आमें बेस को सेम करना पड़ेगा अगर लोग solve करना है तो यह 3 क्या बन यह 9 बन जाएगा 3 square अब प्रोपरडिया कहती है अगर बेस की power आ तो बहार आएगी लेकिन reciprocal के साथ में तो 2 by 2 आपने इसको क्या लिखेंगे तो यह 3 हो जाएगा आपने इसकी power 2 रही होगी यह इधर reciprocal में आ गई 3 raise to power 1 minus x plus 2 और इस 1 का क्या करें तो इस 1 को भी हम लिख सकते हैं log 3 with base 3 plus अब लेफ्ट में बचेगा log of 3 raise to power 1 minus x plus 2 with base 3 और इधर हम प्रोपरटी यूज कर सकते हैं log m plus n की यह कुछ ऐसा दिखेगा 3 time of 4 into 3 raise to power x minus 1 इन दोनों को multiply कर लिया base same है values को equate कर लेते 3 raise to power 1 minus x plus 2 is equal to 3 into 4 into 3 raise to power x minus 1 तो 3 की power x चल रही है दोनों side हम क्या कर सकते हैं 3 की power x को कुछ let कर लेते हैं यहां पर है 3 into 3 raise to power minus x plus 2 is equal to 12 into 3 raise to power x and minus 3 इन सब को इधर ले जाते हैं और 3 की power x को हम t let कर लेते हैं तो let 3 raise to power x is t तो क्या हो जाएगा यह 3 by t plus 2 is equal to 12 into t minus 3 अब क्या हो जाएगा t को multiply कर लेते हैं तो यह कुछ दिखेगा 3 is equal to 12 t square minus 5 t 12 t square minus 5 t और minus 3 equal to 0 यह quadratic equation t चाहिए यहां से इसको solve कर लेंगे तो t आ जाएगा यहां से t is equal to minus 1 by 3,3 by 4 तो इन दोनों में से कोई एक value आएगा t की इसको solve करेंगे आ जाएगा तो t क्या है तो t तो 3 raise to power x है minus 1 by 3 तो होगा नहीं तो फिर क्या रहा होगा यह तो यह आएगा 3 by 4 यहां से हमें चाहिए x तो x होगा log of 3 by 4 with base 3 score solve करेंगे तो हमें मिलेगा log 3 with base 3 minus log 4 with base 3 तो यह बनेगा 1 minus यह answer है fourth point है यहां से selection of terms तो GP के अगर हमें terms को select करना पड़े गहीं पर तो हम क्या करें तो दो type के case बनते है first जब हमें product given होगा product is तो अगर कुछ terms का product दिया वा जैसे उसने बोला कि GP है जिसकी तीन term का product है इतना है तो ऐसा ऐसा कुछ है यह बताओ तो हमें क्या पता चल रहा है कि GP है उसकी तीन term का product है तो अगर product given है तो हम term को कैसे लैट कर सकते हैं तो देखो जैसे हमने AP में किया था ना बिल्कुल वैसे कुछ करेंगे तो 3 है तो हम क्या करेंगे तो इससे पहले A by R इसके बाद A R तो अगर odd number of terms है तो common ratio को R रखेंगे है ना A लिखा इससे पहले A by R इसके बाद A into R अगर N 5 है तो A से ही शुरू करेंगे पीछे बढ़ेंगे A by R एक और पीछे चले गए एक और आगे चले गए तो 1,2,3,4,5 ऐसे चलेंगे ठीक है एन अगर 4 है तो क्या करें तो हम क्या करेंगे देखो यहां पे 3 और 5 में मतलब जब और number of term है तो common ratio को R रखा गया और जब even number of term होंगी तो common ratio को R square रखेंगे यहां पे आगया A by R तो इसके बाद उठाएंगे A R को तो पहले यह दो टर्म लिखनी है A by R, A R इसके बाद हम क्या करेंगे एक पीछे जाना है एक step पीछे चार बनाने के लिए A by R cube, R square common ratio है इधर क्या हो जाएगा A R cube, तो चार बनगी ऐसी 6 अगर अपने को चाहिए तो A A by R, A R, यह तो लिखना ही है, है ना third क्या हो जाएगी, यह fourth क्या हो जाएगी, तो A by R cube, फिर fifth क्या हो जाएगी, तो एक इस्टा पीछे भी हटो गई, तो यह होगे अपने पास six terms in GP, अगर product दिया हुआ है तो, second अगर product नहीं दिया होगा, तो उस case में हम, जो standard GP है वही ल let करके, ठीक है, अच्छे, इसका फायदा किया है, हम ऐसा ही क्यों let करते हैं, तो क्योंकि हमें product दिया हुआ है, और अगर हमने term को इन में से ही कुछ let किया है, तो क्या फायदा होगा, तो देखो, इनको product करके देखते हैं, तो A by R into A into AR, R cancel out हो जाएगा, A Q बचा equal to something, तो A गया, तो A की step में अपने को A पता लगेगा, ठीक है, उसको use करेंगे, एक और condition दी होगी, वहाँ से अपने को R पता लगेगा, तो फुरी series पता है, फिर कुछ भी कर सकते हैं, next is sum to N terms of GP, तो इसका formula होता है, Sn is equal to A into 1 minus R raised to power N upon 1 minus R, और R जो है वो कभी भी 1 नही होना चाहिए common ratio बन नहीं हो सकता, क्योंकि denominator 0 हो जाएगा, ठीक है, इसके बाद अगर यह जो number of term है, यह infinite हो जाए तो हम क्या करेंगे, तो infinite term के लिए, तो सबसे जो important condition है, वो क्या होनी चाहिए, S infinity अगर चाहिए अपने को, तो सबसे important है कि जो modulus of R हो 1 होना, चाहिए, less than 1 होना चाहिए, मतलब R varying from minus 1 to 1, R इसके बीच में ही रहेगा, तो number of term है अपने पास, S infinity tends to infinity है, तो इससे होगा क्या, जो R की power N है, वो बनेगा 0, अगर R minus 1 और 1 के बीच में, N tends to infinity है, तो R raised to power N tends to 0, तो अपने इधर आ जाते हैं, तो S infinity क्या बनेगा, यह तो हो गया 0, तो A upon 1 minus R, condition हमारे पास है, A upon 1 minus R, N tends to infinity, और यह important है, कि जो modulus of R है, that less than 1, अच्छा, यहाँ पर अगर R1 हो जाएगा, तो क्या करेंगे, तो R1 होने से क्या हो जाएगा, जो हमारी GP है, वो बनेगी A, R1 है, तो next भी है, A, A तो सारे equal number है, तो sum कितना हो जाएगा, उस case में sum हो जाएगा, N into A, कब जबार 1 है, तो, कुछ question है, जो J main में आएवे है, इस topic के उपर, particular GP के उपर, देख लेते हैं, sum of infinite number of terms of GP is 20, तो A plus AR plus AR square, कितनी infinite term is 20, यहां से क्या निकाल सकते हैं, तो A upon 1 minus R, अभी देखा न, is 20, तो यह है equation number, फिस्ट अपने पास, और क्या बोला इसने, sum of their square is 100, तो इनका square कर लो terms का, तो क्या हो जाएगा भई, A square, A square, R square, A square R is to power 4, and so on up to infinity is 100, यहां से क्या मिलेगा, तो first term है, A square, common ratio is R square, तो थोड़ा सा change कर लेंगे, तो A square upon 1 minus R square is 100, तो A square कितना होगा, यहां से 1 minus R, 1 plus R, और 100, ठीक है, A square यहां से आएगा, क्या हो जाएगा, A square हो जाएगा, 400 into 1 minus R square is 1 minus R, 1 plus R, और 100, ठीक, 1 minus R, 1 minus R cancel out हो जाएगा, तो क्या मिलेगा, हमें यहां से 400 into 1 minus R is equal to 100 into 1 plus R, R आजाएगा यहां से, कोई बड़ी बात नहीं, तो बड़ा सिंपल सा question बना, हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है कि भाई, formula वेगर है क्या चल रहें, next आ जाते हैं, if the second, fifth and ninth terms of unknown constant AP, तो AP की second term हमने माल लिया यह है, first term capital A है, common difference small d, तो A plus D होगी second, fifth term क्या है, तो A plus 4D, ninth term क्या है, A plus 8D, तो यह AP की कुछ term है, यह किसमें दी हुई है, R in GP, then the common ratio of this GP, तो यह तीनों number हैं भाई, GP में, आपस में यह AP की term ही है, लेकिन अगर हम इनको एक अट्टे रखेंगे, तो यह बनेगा GP में, इसको यूज करके अपने को चाहिए, common ratio, तो common ratio क्या है, तो common ratio suppose R कैसे आएगा भाई, A plus 4D upon A plus D is equal to A plus 8D upon A plus 4D, यही है, common ratio of GP, second by first, तो third by second, तो क्या करें, one minus कर लेते हैं, दोनों साइड, क्या हो जाएगा, A plus 4D upon A plus D minus 1 is, A plus 8D upon A plus 4D minus 1, फायदा क्या हो रहा है, ऐसे करने से, देखो क्या फायदा होगा, तो उपर बचेगा 3D, नीचे बचेगा A plus D, यहाँ पर बचेगा 4D, तो नीचे बचेगा A plus 4D, थोड़ा इदर उदर कर लेते हैं, चीजों को, तो A plus 4D upon A plus D, कितना दिख रहा है, यह हो गया, 4D by 3D, 3D, तो यह बनेगा 4 by 3, और यह क्या चीज थी, यह तो R है, तो R कितना आगया अपने पास, 4 by 3 यह अंसर है, थोड़ा calculation में अल जा रहा है, बाकी है असान, टॉपिक में कोई बहुत भारी भारी कम, थियोरी नहीं पूछी गई है, बड़ी सिंपल सिंपल सी चीज है, तो AP, GP और जो अभी तक हमने GP पढ़ा है, तो GP पर questions आएवे हैं, जेमेन में, 7-8 questions आएवे हैं, पिछले सालों में, AP के उपर आएवे हैं, और आगे जो sum to end terms से है, end series है कोई, उसके end term का sum, different type की series हम पढ़ेंगे next session में, तो बड़ा important सी चीज है, यहीं पर question आता है, बड़े आसान question आएगे, एक question उम्मीद है आएगाई, दो भी आ सकते हैं, तो एक तो है लगबग 99% आएगाई, तो बड़ा आसान से होगा, थोड़ा सा धहरिया रखेंगे तो सौल हो जाएगा, और नेक्स्ट है वई, इसा कोई नंबर insert कर दिया, जिससे की जो sequence बना तीनों का, वो AP में है, तो जो insert क्या गया नंबर था, वही AM है, तो condition क्या हो जाएगी, B calculate होगा यहां से, क्योंकि AP में है, तो twice B क्या बनेगा, A plus C, और B कितना हो जाएगा, A plus C by 2, ठीक है, इसी को use कर लेते हैं, अगर जो AM है, वो suppose A है, A और B के बीच में, तो क्योंकि यह AM है A, तो sequence बन गया होगा AP में, तो AM क्या आ जाएगा, दो नंबर का, A plus B by 2, ठीक है, तो ध्यान देने वाली बात क्या है, दो नंबर अगर है, A और B, उनका AM क्या बनेगा, उनका sum divided by 2, ऐसे एगर वो सारे नंबर है, suppose हमारे पास नंबर है A1, A2, और up to AN, इनका हमें AM चाहिए तो वो बनेगा, A1 plus A2 and so on up to AN, तो इनको plus कर लो, और जितने भी हमारे पास टर्म है, उतने से डिवाइड कर लो, ठीक है बच्चों, तो यह बन जाएगा, AM of N numbers, अब हमें insert करने है, N AM between A and B, तो यह लिया हमने, इसके अंदर हमने insert कर लिए A1, A2, up to AN, और B, तो N AM है यह, A1, A2, A3, up to AN, A और B के बीच में insert किया, तो क्योंकि AM है, मतलब sequence हमारे AP रहा होगा, ठीक है, B last term है, तो B क्या बनेगा, तो A1, A2, A3, up to AN, यहाँ से यहाँ तक हमारे पास है N terms, ठीक है, A और B के बीच में, N AM insert किया है, तो N terms होगी, तो total term कितनी है, तो यहाँ से यहाँ तक count कर लेंगे, N यह थी, A और B और आगी, तो total बनगी है, हमारे पास में, N plus 2 terms, ठीक है, N, N कितना है, तो N plus 2, minus 1 into D, यहाँ से हम common difference निकाल सकते हैं, वो बनेगा, B minus A upon N plus 1, तो अगर हमें A, M insert करने हैं, तो common difference क्या रखना पड़ेगा, B minus A upon N plus 1, इसको याद रखेंगे, तो common difference आगिया, हमारे पास में, B minus A upon N plus 1, तो B minus A, अब A1 क्या है, तो A1 तो second term है, इस AP की second term है, A1, मतलब A plus D, D अपने को बता है, A2 क्या बनेगी, third term है, तो A plus 2D, ऐसे करते करते हम A, N निकाल सकते हैं, A plus N into D, तो अगर 1 है, तो 1 आएगा, D के साथ में, 2 है तो 2 multiply हुआ है, N है तो N multiply हुआ है, याद रखने का तरीक है, अब next है, इसमें, अगर हम इनको sum कर लें, A1 plus A2 plus up to A, N, तो यह किसके बराबर होता है, यह आता है, N time of A plus B by 2, mean है, A plus B by 2, हमने यहाँ पे निकाला था न, A is A plus B by 2, तो N AM का sum, बराबर होता है, N time of A of, single A of A and B, तो A और B के बीच में, single A M अगर insert करेंगे, A की किया यहाँ पे, तो आएगा A plus B by 2, N AM insert कर दिये, A1 plus A2 and so on up to A N, यह इन N AM का जो sum है, वो इकल टो हो जाएगा, N time of, sum of, single mean between A and B, तो इसको याद रखेंगे, अब एक एक एक्जाम्पल ले लेते हैं, insert, 20 AMs between 4 and 67, तो 4 और 67 के बीच में 20 AM insert करने हैं, तो इसको बना लेते हैं, पहले AP में, A1, A2, अपने पास है 20 AM, यह 67, तो D पहले निकालना पड़ेगा, D का फोर्मुला है, B-A upon N plus 1, तो B कितना भई, 67 है, यह 4 हो गया, अपन N, N क्या है, तो N है, यहाँ पर number of AM inserted, हमने कितने किये हैं, 20, 20 plus 1 हो गया, 21, तो 63 by 21 is 3, तो D आगया 3, अब A1 क्या होगा, तो यह second term में AP की, A plus D, तो 4 plus D कितना, 3, 7 आगया, A2 कितना आगया, A plus 2D, तो 4 plus 2 into 3 is 6, कितना आगया, 10, ऐसे करते करते हैं, अपने पहुंच सकते हैं, A 22, तो यह बनेगा, A plus 20D, तो यह कितना है, A is 4, प्लस, 20 into 3 is 60, तो कितना आगया, अपने पास, 64, तो यह answer है, भागे बढ़ते हैं, तो AM में इतना ही है, next is GP, अब next topic है अपने पास में, GP, तो होती क्या है GP, तो कोई ऐसा sequence है, जिसमें हर एक term का ratio to its, just preceding term is constant, तो हर एक term का, अगर हम ratio निकालेंगे, उससे just पहले वाली term के साथ में, तो वो constant आना जाहिए, standard appearance है, A, first term अगर A है, common ratio सब्सक्राइब है, तो AR, AR square and so on up to AR raise to power n minus 1, तो अब आजाते हैं, nth term पे, nth term, यह बनेगी, TN, तो यह आजाती है, इसमें, AR raise to power n minus 1, तो GP की nth term है, AR raise to power n minus 1, अब कुछ property हैं यहाँ पे, first है, अगर कुछ numbers है, A1, A2 and so on up to A, N, यह GP में हैं, तो इनको हमने अगर किसी constant के से multiply कर लिया, हर एक term को, तो भी यह GP में रहेगा, के से divide कर लिया, हर एक term को, तो भी यह GP में रहेगा, यह ना के से divide कर रहे तो के 0 ना हो जाए, ऐसी अगर हमने सब की power लगा दी, तो भी यह GP में रहने वाला है, ठीक है बच्चों, अच्छा, second point है, अगर A, B, C, T, नमबर अपने पास GP में है, तो GP की क्या condition है, कि ratio बराबर होता है, हर एक term का अपनी पिछली वाली term से, तो B by equal to energy, C by B, तो यहां से आजाएगा, B square is equal to AC, तो यह condition है, तीन नमबर के GP में होने की, अगर यह GP में है, तो जो product होता है, first का और last का, वह बराबर हो जाता है, second का तो second last का, और third का तो third last का, ऐसे कुछ हमने AP में भी किया था, था, वहाँ पर sum constant था, यहाँ पर product constant है, fourth point है अपने पास, selection of terms, तो अगर हमें GP की कोई term select करनी पड़े तो क्या करें, तो first है इसमें, अगर हमें product given है, तो क्या करें, तो यह बिल्कुल वैसे ही जैसे AP में था, अना N3 है, odd number है, तो A by R, A और A R, common ratio R रखेंगे, N5 है तो क्या करेंगे, तो वही common ratio R, odd number रहेगा, तो common ratio R रखना है अपने को, A आ गया, इदर A R, अब common ratio R है तो A R square होगा, फिर पीछे जाओ, A by R, और पीछे जाओ, A by R square, तो यह 5 terms होगी, ऐसी बाकिए गर odd number है तो कर लेंगे, अब N by N अगर 4 है तो क्या करें, अब common ratio को R square रखना है, कैसे कर सकते हैं, तो A by R उठा लो, A R उठा लो यहां से, A by R लिया, A R लिया, एक आगे एक पीछे, तो A by R cube, A R cube, और S E 6 के लिए 8 के लिए, तो यह तो होगया, selection of terms, next है इसमे, sum to N terms, अगर हमें उसकी N terms का, समझाईए, तो formula है, A into 1 minus R raise to power N, upon 1 minus R, तो R जो है, वो 1 नहीं हो सकता है, 1 होगया, तो denominator 0 जाएगा, ठीक है, if R is equal to 1, तो S N जो बनेगा, वो जाएगा N into A, R अगर 1 हो गया, तो सारी जो terms है, वो equal हो जाएगी, तो N time हो जाएगा sum, इसी में थोड़ा आगे बढ़ते हैं, अगर हम N को infinite कर लें, तो उसके लिए condition क्या है, कि mode of R less than 1 होना चाहिए, और अगर N tends to infinity है, इस case में, तो R raise to power N जो है, वो tends to 0 हो जाएगा, तो सारी values को यहाँ पे रखो, तो S of infinity क्या बनेगा, infinite terms का sum, तो A अपनी जगा पे R के power N हो गया, 0, तो अपने पास बचेगा, A upon 1 minus R, important क्या है, mode of R is less than 1, और number of terms are infinity, तो यह हो गया sum का फंडा, अब हम कुछ प्रेशन देख लेते हैं, फंस्ट है, sum of infinite number of terms, of GP is 20, तो कोई GP है, उसकी infinite terms का जो sum है, 20 है, and sum of their square is 100, तो जो terms है, उन्हों का अगर square भी कर लें, उसको जो sum मिलेगा, वो 100 मिलेगा, then common ratio of GP is, अबने मान लिया, जो GP है, वो A, standard वाली उठा लेते हैं, अप्टू infinity जा रही है, यह GP है, इसकी end term का जो sum है, sum of infinite terms, sorry, infinite terms of, infinite number of terms of GP is 20, तो S infinity हमें दियावे 20, कैसे calculate करेंगे भाई, A upon 1 minus R is 20, तो यह 20 हो गया, यहां से हमें क्या मिलेगा, कि जो A है, वो जाएगा 20 into 1 minus R, अब क्या बोला है उसने, कि इनका square कर लो, और यह जा रही है, up to infinity, यह भी infinity तक जा रही थी, इसका जो sum है, वो 100 दिया हुआ है, इसका sum क्या साएगा, first term है A square, common ratio is R square, तो फिर यहां पर पूट करेंगे, first term is A square, common ratio is R square, जो A square है, वो बनेगा, 1 minus R square into 100, अब अपने को बता, A है 20 into 1 minus R, रखो यहां पर A square, तो क्या हो जाएगा, 400 into 1 minus R का square, यह होगा, इधर क्या बनेगा, तो इसको लिख सकते हैं, 1 minus R, 1 plus R into 100, अब आसान सी equation है, यहां से R आ जाएगा, यहां सार होगा, अपना, ठीक, नेक्स्ट, इफ, 2nd, 5th and 9th term of a non-constant AP, are in GP, ठीक, धेंड़ कॉमन रिशो आफ इस GP, तो हम मान लेटें, जो GP है, वो, 1st term क्या होती है GP की, A, फिर AR है, और AR, इसक्यार है, यह 3 number है, जो GP में है, इसने क्या बोला है, कि 2nd of AP, 5th of AP and 9th of AP are GP, मतलब, A is equal to, 2nd term AP की क्या है, सपोज, जो AP है, उसकी 1st term है A, और common difference है, D, तो 2nd term क्या होगी, A plus D, GP की 1st term, AP की 2nd के बराबर है, तो पहली condition तो यह मिली अपने को, और जो 2nd term है, GP की, वो AP की 5th के बराबर है, तो A plus 4D, और जो GP की 3rd term है, A, R e square, यह equal है, 9th के, तो A plus 8 time of D, अब इनको solve करके, अपने को R चाहिए, तो क्या-क्या बगाना पड़ेगा, यहां से A को अटाना पड़ेगा, इस capital A को तो D को, तो कैसे जाएंगे यह, A है, A है, माइनस करेंगे तो कुछ बात बनेगी, अपनने क्या किया, A, R minus A कर लिया, इसमें से इसको घटा लिया, तो यह बनेगा, 4D minus D, तो 3D हो गया, इसमें से इसको घटा लिया, तो A, R square minus A, यह कितना बचेगा, यह आगया, 4D आगया, दोनों को डिवाइड कर लिया, अपने पास क्या है, A, R minus A upon, A, R square minus A, और यह बनेगा, 3D upon 4D, तो अब क्या करें, common आ रहा है, A, तो A को common लिया, हटा दिया, तो कुछ ऐसा दिख रहा होगा भी, तो यह आगया, अपने पास, 3 by 4, अब यह आगया, 1 upon R plus 1 is, 3 by 4, R आ जाएगा, यहां से, यह answer है, तो simple इसे question आते है, J, M, N, V, A, P, और G, P, के उपर, Question number third, The first two terms of a G, P, add up to 12, the sum of the third and the fourth term, is 48, if the terms of the GP are alternatively positive and negative, then the first term is, यह आना, तो यह important है, कि जो terms है, GP की, वो alternatively positive and negative हो रही है, तो किस GP में ऐसा हो सकता है, सबोस्ज हमारी GP है, A, A, R, A, R square, A, R cube, and so on, यह कोई GP है, alternatively positive and negative कब होगा, तो positive, A positive होना चाहिए, पहली बाद, इसको negative करना है, मतलब R negative होना चाहिए, R square, अगर negative भी चलेगा, R तो यह positive बनेगा, तो positive, negative, positive, फिर यह negative होगा, तो इस line से हमें यह पता चले गया, कि जो R है, वो less than 0 होना चाहिए, अब question पहाजाते हैं, the first two terms of a GP add up to 12, तो पहली दो term को add कर लिया, a plus a R is 12, और sum of third and fourth, तो third को पकड़ लिया, a R square plus a R cube is 48, यह ना दो equation है, दोनों को solve करके हैं, आसानी से, a और R की value निकाल सकते हैं, तो कैसे करें हैं, divide कर लेते हैं, तो a plus a R upon a R square plus a R cube 12 upon 48, फायदा क्या होता हैं यहां से, a common है दोनों में, तो cancel out हो जाएगा, तो 1 plus R upon, यहां से R square common ले लिया, यह तो कठी गया होगा, R square भी ले लिया, तो 1 plus R बच गया, इधर कितना हो गया, तो यह 1 by 4 आ गया, 1 plus R, 1 plus R cancel, तो अपने पास R square की 2 value मिलेंगी, आना 4, R square आ गया 4, यह एक value R square की, तो R आ जाएगी 2, plus minus 2, तो क्या होना चाहिए R इसमें, तो R तो negative हो, तो R होना चाहिए, minus 2, अब आते हैं, first term पर, तो first term कहां से, तो यहां से निकाल लेते हैं, a minus, twice a is equal to 12, तो minus a is 12, तो a आ जाएगा, minus 12, तो यह previous year J में है, next topic अपने पास, तो कोई ऐसा sequence है, जिसको हम convert कर सकते हैं, GP में, convertible to GP, for example, एक question उठाते हैंपन, 0.7, 0.77, 0.777 and so on, यह कोई sequence है, इसकी हमें पहली 20 terms का, समझाए, या पहली end term का समझाए, ठीक है, तो कैसे करेंगे, इसको माल लेते हैं, सम को, 0.7, 0.77, plus 0.777, और up to, suppose 20 terms का इनिकाल रहे हैं, तो इसकी 20 term का समझाए, इसको पहले GP बनाना पढ़ेगा, कैसे बनाएंगे, 0.7 इसको लिखा, 7 by 10, 77 by 100, 7,777 by 1000, और up to, 20 terms, फिर क्या करें, 7 common ले लो यहां से, तो क्या हो जाएगा, 1 by 10, plus 11 by 100, plus 111 by 1000, and so on up to, अब क्या करें, तो 1 है, इसको बना लेते हैं 9, तो कैसे करेंगे बाई, 9 से divide कर लेते हैं, 9 से multiply कर लेते हैं, तो यह बनेगा, 9 by 10, plus 99 by 100, plus, up to 20 terms, तरहसा कुछ होगा, तो 7 by 9, अब इसमें क्या करें, तो 9 by 10 है, इसको मिलिख सकते हैं, 1 minus 1 by 10, 99 by 100 को, 1 minus 1 by 100, तो अपने पास से sequence मिल रहा है, अब यह GP बनेगा, up to, 20 terms, तो 1, 1, 1, 20 time हागया, तो यह हमें सम बताएगा, तो यह बनेगा 20, अब बाकी जो बच रहा है, 1 by 10, plus 1 by 10 square, plus 1 by 10 raise to power 3, और यह कितनी terms है, तो up to, 20 terms, तो यह GP में है sequence, इसकी first term है, 1 by 10, common ratio is 1 by 10, and number of terms are 20, तो यहाँ पर GP के सर्म का formula लगा देंगे, तो आ जाएगा, इसी तरीके से और भी कुछ sequence हो सकते हैं, जिनको हम आसानी से convert कर सकते हैं, GP में, तो वो भी एक important type का है, दो तीन बार ऐसी question जो है, आए भी है, जे में में, तो हो सकता आ जाए, यह ऐसे NCRT का है question, उसमें point नहीं है, उसमें 777 ऐसे चल रहा है, तो point वाला system अठा दिया, तो जे में ने उसी को पगड़ा, लेकिन point लगा दिया, तो थोड़ा से change किया है, तो sequence और series में, मेरे हिसाब से, जो question जो पूछता है, जे में में, वो NCRT का ही कोई concept उठाता है, कोई ऐसी चीज़ जो NCRT में है, लेवल भई रखता है, लेकिन थोड़ा से tricky करता है question को, तो theory बहुत जाला, vast पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बट जो concept है, वो हमारे strong होने चाहिए, next is GM, geometric mean, तो इसका मतलब क्या है, पहले हो समझते हैं, तो suppose, तीन नंबर है हमारे पास में, A, B and C, और अगर ये GP में है, तो ये जो middle नंबर है, B, ये ही क्याला था इनका, GM of A and C, मतलब क्या इस बात का, कोई दो नंबर दे हमारे पास में, A and C, हमने उनके बीच में, कोई एक तीसरा नंबर इंसर्ट क्या, B, such that, इस थ्री नंबर, A, B and C, आर इन GP, तो जो इंसर्ट क्या गया नंबर है, वही क्यालाता है, GM of other two numbers, इसी तरीके से हम एक से ज़्यादा numbers भी इंसर्ट कर सकते हैं, तो सपोज हमने कुछ और numbers insert कर दिया, उनको बोल दिया, G1, G2 and so on up to Gn, B, तो अब यह जो है, यह, इस आर N GMs between A and B, अब हमने क्या क्या, दो number लिए A और B और इनके बीच में, N numbers को insert कर दिया, such that these sequence, this sequence is in Gp, तो यह जो insert के एक नमबर थे, यह ही कहलाते है, GM of, यह GM between A and B, N GMs between A and B, अब अगर GM है, तो condition क्या लगानी पड़ेगी, सपोज, दो number थे, A और B, और इनके बीच में, हमने एक number insert किया, G, which is GM of A and B, क्योंकि यह जो sequence है, वो GP में है, तो जो middle term है, उसका square किसके बराबर हो जाएगा, A, B के, और G is equal to under root of A, B, तो अगर number 2 है, A और B, और उनके बीच में, हमने single GM insert किया है, तो उसकी value हैगी, under root of A, B, और A, B raise to power 1 by 2, ठीक है, तो अगर A की GM है, तो 1 by 2, ऐसी अगर हमने और बहुत सारी GM को insert किया है, तो क्या हो जाएगा, आना बहुत सारी GM insert कर दी, तो suppose, यह है यहां से यहां तक N, तो N terms है हमारे पास, तो total A से लेकर B तक कितनी हो जाएगी, N प्लस 2 terms, ठीक है, तो total N प्लस 2 terms है, यह है last term B, suppose, जो common ratio है, वो R है, क्योंकि GP है तो हमें जरूत पढ़ रही है, common ratio की, ठीक है, तो first term पता है, A है, last term जो sequence की बनने वाली है, वो B है, this sequence is in GP, ठीक है, number of GM inserted are N, ठीक, तो हमें पता करना पढ़ेगा की common ratio क्या हम रखें, जिससे की यह जो पूरा sequence है, वो GP में बने, तो common जो ratio है, वही important है, ठीक है, तो जो last term है B, वो क्या हो जाएगी, first term और common ratio, suppose R raise to power, कितनी, N minus 1, where N is number of terms, तो number of terms कितनी है, A से लेकर B तक, N plus 2 terms, तो N plus 2 minus 1 is N plus 1, तो यहां से हमें मिलेगा, R is equal to B by A raise to power, 1 upon N plus 1, तो यह हो गया common ratio, तो यह common ratio लगाएंगे, तो हमें G1, G2, G3, जो भी चाहिएंगे, तो सब मिल जाएगा, तो G1 है क्या basically, तो G1 is second term of Gp, that is AR, आपने को पता है, G2 is third term, तो AR square, and so on up to, Gn क्या हो जाएगा, AR raise to power N, तो यह Nth GM find out करने का, formula भी है हमारे पास, AR raise to power N, ठीक है, 1 था तो AR की power 1 है, 2 है तो 2 power है, N है तो N power हो जाएगी, तो इस तरीके से हम, GM find out कर सकते हैं, कोई साभी, थर्ड, सैकिंड, फोर्ड, जो भी अपने को चाहिए होगा, हम यहां से calculate कर सकते हैं, ठीक है, तो तीन number अगर, जोरी, आप चाहिए अपने को G1, G2, G3 and so on up to Gn, तो क्या किया है हाँ पर, N, GM थे, इनका product चाहिए अपने को, यह हो जाएगा, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, I, 2, N, और G, I, तो कैसे calculate करेंगे, इसको जो अपन multiply करके देखते हैं, तो यह आता है, single, जो GM है, उसकी power N, तो G raise to power N भी इसको हम लिख सकते हैं, तो N terms, यह जो N GM से, उनका जो product है, वो आएगा, single जो GM होता है, जैसे हमने यहाँ पर निकाला था, under root of AB, इसकी power N, N क्या है, number of GM जो हमने insert के होंगे, और उजिनका हम product find out कर रहे होंगे, ठीक है, तो next इसमें क्या हो सकता है, GM के अंदर, तो देखो, यहाँ पर हमने दो number लिए, और उनका जो GM है, वो आया, under root of AB, मतलब AB की power 1 by 2, दोनों का product और उसकी power 1 by 2, इसी तरीके से, अगर हमारे पास में, तो AN है, और इनकी जो power है, वो कर देंगे अपर 1 by N, ठीक है, तो यह product, यह है कि N numbers है, तो उनका हम GM कैसे calculate करेंगे, 2 number के लिए power 1 by 2 करेंगे, 3 number के लिए power 1 by 3 करेंगे, ऐसी N numbers के लिए power 1 by N कर देंगे, तो यह GM मिल जाएगा, तो सपोज जी, यह GM में क्या-क्या है हमारे पास में, जो important points है, वो discuss कर लेते हैं, तो 3 numbers अगर GP में है, तो उनका middle number है, वो GM कैसे लिएगा, ठीक है, दो numbers अगर हमारे पास में, A और B, उनका GM कैसे calculate करना है, तो दोनों का product, उनका power 1 by 2, इसके बाद में कि, अगर हमने N GM insert कर दी है, तो अपने को common ratio चाहिए, common ratio का formula आगए, B by A whole power 1 upon N plus 1, ठीक है, Nth GM चाहिए, तो A raise to power N, अब अगर हमें N GMs, जो हमने insert किये थे, उनके product की जरुद पढ़ रही है, तो वो क्या हो जाता है, under root of AB raise to power N, under root of AB क्या है, तो इन दो number के बीच में, जब हमने एक ही GM insert किया था, G, वो है under root of AB, उसकी power N लगा दी, तो यह मिलेगा, हमें N GM का product, ठीक है, अब है कि, अगर N numbers G, GP में है, तो हमें उनका GM चाहिए, N numbers का, तो कैसे calculate करेंगे, तो उनका product निकालो, और उसकी power गर दो 1 by N, जैसे हमने यहां भी किया, दो number का GM power is 1 by 2, तो N number का GM power is 1 by N, तो यह GM है, इसके उपर, particularly इसके उपर कोई question अभी तक, GM, N में उच्छा नहीं गया है, next relation between AM and GM, तो AM और GM की बात चल रही है, AM हम पढ़ चुके हैं, GM भी पढ़ चुके हैं, suppose दो number हैं हमारे पास में, A और B, AB greater than 0 है, B भी greater than 0, तो यह important point है, कि जो दो number हम ले रहें, दोनों ही positive होने चाहिए, तो दो number का AM है, suppose AM को अपन denote कर रहे हैं, A से, तो यह जाएगा, A plus B by 2, और जो GM है, इसको अपन denote कर रहे हैं, G से यह जाएगा, under root of AB, तो property क्या है, कि जो AM होता है, is always greater than GM, यह याद रखेंगे, ठीक, important है, A greater than 0, B greater than 0, तो जो भी हम number ले रहें, उनका वो जो भी number है, वो सारे positive होने चाहिए, है ना, इसी तरीके से, अगर N numbers है हमारे पास में, ज़रूरी नहीं कि 2 ही होंगे हमेशा, 2 से ज़्यादा भी हो सकते हैं, तो condition हमेशा ही apply होगी, अगर 2 से ज़्यादा भी positive numbers हैं, तो उनका भी जो AM होगा, वो उनके GM से बढ़ाई होगा, AM जो है, वो GM के equal भी हो सकता है, यह किस केस में होगा, when numbers are equal, जैसे A, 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 A are in AP, A, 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 A are in GP, तो अगर numbers are equal, then A is equal to G, otherwise A greater than G ही होना चाहिए, तो combine करके हम क्या लिख सकते हैं, A greater than or equal to G, तो बहुत important है, यहाँ से questions आ सकते हैं, GMN के इनदा है, तो कुछ example देखते हैं, के उपर, A, M, और GM की property के उपर, यहाँ पर, यहाँ फर्स्ट इस, A, B, and C are positive, तो पहली condition अपरी true होगी, यहाँ इफ A plus B plus C is 3, then the maximum value of this product, तो दो चीजे चल रही होंगे, यहाँ पर, यहाँ और GM में, A, M is sum of numbers, और GM is product of numbers, तो यहाँ तो हमें sum दिया होगा, यहाँ हमें product दिया होगा, तो अगर sum देगा, तो product की maximum value पूछ रहा होगा, और second वाले question में, अगर हम यहाँ पर देखें, तो हमें product given है, तो minimum of sum, sum given है, product की maximum value पूछ रहा है, AM, GM लगाना पड़ेगा, product दिया हुआ है, minimum value पूछ रहा है, sum की, AM, GM लगाना पड़ेगा, तो दिमाग में रखेंगे, AM और GM हमें कब लगाना है, product दिया है, तो हमें sum की क्या value करनी है, minimum चाहिए, और अगर हमें sum दिया हुआ है, तो product की maximum value निकालनी है, AM और GM लगाएंगे, अब देखवा कैसे करेंगे, हमें दिया हुआ, A plus B plus C is 3, और maximum of product, तो product की power कितनी है, A raise to power 2, B raise to power 3, C raise to power 2, A को 2 part में convert कर देंगे, B को 3 में, और C को 2 part में, इसको break कर देना, तो क्या हो जाएगा, A square को हम लिख सकते हैं, A by 2, प्लस A by 2, तो यह जो A plus B plus C equal to 3 है, इसी को break कर दें, तो A by 2 plus A by 2, B को लिखा, B by 3 plus B by 3 plus B by 3 plus C को लिख दिया, हमने 2 power चाहिए हैं, तो C by 2, C by 2, अब यह 3 है, ठीक, अब यहाँ पर लगादेंगे, A M और G M वाली property, देखो, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 numbers का जो A M है, वो उनके G M से बढ़ा होगा, या उसके बराबर हो सकता है, यही है ना, तो देखो, A by 2 plus, A by 2 plus, B by 3 plus, B by 3, plus B by 3 plus C by 2, plus C by 2, कितने number है, 7, तो यह हो गया इनका A M, यह किस से greater होना चाहिए, इनके product, और उसकी power कितने लगानी पड़ेगी, तो 1 by 7 होगी power, यह हो गया 7 यहाँ पर, तो जब product करेंगे, तो क्या क्या मिलेगा, A square हो गया होगा, B cube, C square हो नीचे क्या बनेगा, तो 2 आएगा 4 time, तो 2 raise to power 4, 3 raise to power, 1, 2, 3 तो 3, यह है, यह क्या बन रहा है, यह A plus B plus C है, तो इसकी जगह पर आगे 3 by 7, यह 1 by 7 power, इधर आगे 7 होगी, और इधर मिलेगा अपने को, A square, B cube, C square, और नीचे आगे 2 raise to power 4, 3 raise to power 3, और यह चल रहा है, greater than or equal to, यहां से क्या मिल रहा है, कि जो A square, B cube, C square है, यह always less than or equal to, 3 raise to power 7, और यहां 3 है, तो 10 होगी, इन्टू 2 raise to power 4, और division में 7 raise to power 7, इससे में सही, छोटी रहने वाली है, तो minimum value कहा है, तो यह minimum value है, इस इस minimum, इसको कैसे करेंगे, यहां पर में क्या दिया हुआ है, जो product है, वो given है, और minimum चाहिए sum का, तो इस particular case में, इसको तोड़ेंगे नहीं, जो में दिया है, ABC, इसको break नहीं करना है, इसको भी कुछ नहीं करना है, as it is उठाओ इसको, तो 2 A plus 3 B plus 4 C, तीन नमबर है, 2 A, 3 B, 4 C, यह हो गया इनका A M, is always greater than or equal to, इनका product कितना हो जाएगा भई, 3 2, 6 तो 24 A, B, C, और power कितनी, तीन नमबर से तो 3 होगी power, तो 1 by 3, यहां से अपने को मिल रहे है, twice A plus 3 B plus 4 C, is greater than or equal to 3 into, यह कितना है भई, 24 into A, B, C कितना था, 64 raised to power 1 by 3, तो कुछ आजाएगा यहां से, तो 3, और यह 4 तो बारा आगे हैं यहां से, 64 की power 1 by 3 is 4, और इसको लिख लेते हैं से, 24 की power 1 by 3, तो यह जो है, twice A plus 3 B plus 4 C, जो हमें दिया था, is always greater than or equal to this number, मतलब minimum value क्या होने वाली है, दियान रखेंगे हमें कहां पे property लगानी है,